नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया electric scooter लेकर आया हूं जिसकी काफ़ी डिमांड चल रही है और इस पर मैंने काफ़ी वीडियो बना रखी है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको इसके अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहिएगा और अभी तक हमारे Crazy Ev चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर अपन बात करने वाले हैं सिंपल एनर्जी के simpleone electric scooter के बारे में। काफ़ी कमाल का electric scooter और काफ़ी ज़्यादा डिमांड में आ रहा है और इस पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कमेंटें भी आ रही है कि इसके बारे में बताइए, कहाँ मिलेगा, कितनी प्राइस में मिलेगा, तो सब आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले अपन यहाँ पर कलर की बात करेंगे, आपको यहाँ पर कौन-कौन से कलर इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको पूरे इसमें चार कलर देखने को मिलेंगे। सबसे पहला कलर आपको यहाँ पर ब्लू कलर मिलेगा, उसके बाद एक कलर आपको यहाँ पर ब्लैक कलर मिलेगा और ब्लैक के बाद आपको यहाँ पर एक वाइट कलर मिलेगा, वाइट के बाद आपको यहाँ पर एक रेड कलर भी मिल जाएगा। तो ये चार कलर में आता है और चारों कलर आपकी जो पसंद हो वो कलर आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। अब अपन यहाँ पर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो स्पेसिफिकेशन में सबसे पहले बात आती है रेंज की। आपको रेंज कितनी मिलेगी, चार्जिंग टाइम कितना मिलेगा, मैक्सिमम स्पीड कितनी मिलेगी। काफ़ी अच्छा electric scooter और काफ़ी अच्छी स्पीड के साथ आता है, चार्जिंग टाइम भी बहुत कम लगता है और रेंज भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। और बॉडी टाइप आपको किस टाइप का मिलेगा, फ्रंट सस्पेंशन कौन सा मिलेगा, रियर कौन सा मिलेगा, टायर साइज क्या रहने वाली है, फ्रंट और रियर टायर साइज भी आपको बता दूंगा, इंस्ट्रूमेंट किस टाइप का आपको मिलेगा और स्टार्ट टाइप आपको कैसा मिलेगा। तो यहाँ पर आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले अपन यहाँ पर बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के अंदर इलेक्ट्रिकल्स की। यहाँ पर आपको जो बैटरी कैपेसिटी मिलेगी वो 4.8 किलोवाट की आपको यहाँ पर बैटरी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर जो बैटरी टाइप मिलेगा वो लिथियम आयन बैटरी मिलेगी। और मोटर पावर की बात करें तो 4500 वोट की यहाँ पर आपको पावरफुल मोटर देखने को मिल जाएगी। अब अपन बॉडी एंड सस्पेंशन की बात करें, जो बॉडी टाइप आपको मिलेगा वो इलेक्ट्रिक बाइक की तरह मिलेगा और फ्रंट सस्पेंशन आपको जो मिलेगा वो टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाएगा। रियर सस्पेंशन की बात करें तो मोनोट्यूब मोनोसोक सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर चार्जिंग टाइम की बात करें, यानी कि ये कितने टाइम के अंदर चार्ज होती है, तो इसमें आपको सबसे पहले चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिल जाएगा और फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यानी कि ये जो electric scooter चार्ज होता है वो पूरे एक घंटे और पाँच मिनट के अंदर यहाँ पर चार्ज हो जाता है। उसके बाद कंफर्ट एंड कन्वीनियंस की बात करें तो यहाँ पर आपको जो कंसोल टाइप मिलेगा वो डिजिटल मिलेगा और डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर की बात करें तो वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। साइड स्टैंड इंडिकेटर की बात करें तो वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। स्पीडोमीटर आपको यहाँ पर डिजिटल देखने को मिलेगा। जो स्टार्ट टाइप आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा वो रिमोट स्टार्ट मिलेगा। पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब अपन यहाँ पर बात करें इंजन एंड ट्रांसमिशन की, तो इंजन आपको जो मिलेगा वो चेन ड्राइव मिलेगा जो काफ़ी अच्छा होता है। उसके बाद अपन फ्यूल टाइप की बात करें तो इलेक्ट्रिक फ्यूल टाइप आपको देखने को मिल जाएगा। और टॉर्क की बात करें तो 72 एन एम का यहाँ पर आपको टॉर्क देखने को मिलेगा। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आपको ये देखने को मिलेगा। उसके बाद व्हील टायर एंड ब्रेक्स की बात करें, जो फ्रंट टायर साइज होने वाली है वो एक सौ की होने वाली है और टायर साइज आपको यहाँ पर 12 इंच का मिल जाएगा। रियर में भी 12 इंच का मिलेगा, यानी 110 12 का टायर आपको फ्रंट और रियर दोनों में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद व्हील टाइप की बात करें तो यहाँ पर अलॉय व्हील देखने को मिलेंगे। उसके बाद परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर जो इसकी मैक्सिमम स्पीड रहने वाली है वो 105 के एम पी एच की होने वाली है। और रेंज की बात करें यानी कि एक चार्ज में कितना चलती है तो एक चार्ज में ये 236 किलोमीटर चल जाती है, यानी कि काफ़ी अच्छी रेंज इसकी दी हुई है। और फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है जो एक घंटे पाँच मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाती है और 236 किलोमीटर आराम से चल जाती है। अब अपन यहाँ पर एंटरटेनमेंट एंड कम्युनिकेशन की बात करें तो जो एम I D आपको देखने को मिलेगी वो सात इंच की फुल टच स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी। नेविगेशन और काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। अब अपन यहाँ पर डायमेंशन एंड कैपेसिटी की बात करें जो इसका कर्ब वेट आपको मिलेगा वो 110 केजी का मिलेगा और जो आपको व्हील बेस मिलेगा वो 304.8 एम व्हील बेस मिल जाएगा। तो ये तो अपन ने यहाँ पर स्पेसिफिकेशन की बात कर ली, मैंने सारे स्पेसिफिकेशन लगभग लगभग यहाँ पर बता दिए हैं, जो जो आपको इसमें देखने को मिलेगा वो सब कुछ बता दिया और शॉर्ट में बताया, वीडियो बड़ी ना हो इसलिए आपको शॉर्ट में बता दिया। अब इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस दोस्तों आपको एक लाख पैंतीस हज़ार में ये एक शोरूम जयपुर राजस्थान की प्राइस बता रहा हूँ तो एक लाख पैंतीस हज़ार में आपको देखने को मिल जाएगी। काफ़ी अच्छा electric scooter है राइडिंग रेंज के हिसाब से और ओला के बिल्कुल टक्कर का electric scooter है। एथर फोर फाइव एक्स आता है उसके भी काफ़ी टक्कर का स्कूटर है, तो ये उनसे तो काफ़ी बेटर ही है। अगर आप ओला ले रहे हो तो simpleone ले लो, ये तो काफ़ी उससे बेटर ही है। तो आपको पता चल गया होगा किस प्राइस में आपको ये मिलेगा और क्या क्या स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अब मैं आपसे अलविदा लेना चाहूँगा, ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। देखते रहिएगा हमारा अपना Crazy Ev.